नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मैं नाज़मीन खान। स्मृति ईरानी जो यहाँ पर डंके की चोट पर बोलती हुई नजर आती हैं कि भारतीय जनता पार्टी आने वाले 2024 के चुनाव में जीतती हुई नजर आएंगी और अमेठी की जनता ने जिस कदर उन्हें प्यार दिया है, ऐसे में जो राहुल का पत्ता साफ अमेठी में हुआ है, आने वाले चुनाव में भी फिर से अमेठी उनको ही पसंद करती हुई नजर आएगी, ऐसा दावा वो करती हुई नजर आती हैं। इसी के साथ साथ स्मृति ईरानी क्या कुछ कहती हैं, वो कहती हैं कि congress को हराने के लिए उन्होंने महिला का कार्ड नहीं खेला है, बल्कि यहाँ पर दम रखती हैं। यहाँ की जनता ने, यानी कि अमेठी की जनता ने उन्हें बखूबी चुना है और राहुल गांधी को हराया है। स्मृति ईरानी दावा करती हैं कि यहाँ पर राहुल गांधी का अब समय जा चुका है और राहुल गांधी अब यहाँ पर चुनावी मैदान में उतरते हुए बेशक कोशिश कर लें, लेकिन अमेठी नहीं जीत पाएंगे। लेकिन यहाँ पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने साबित कर दिया है कि स्मृति ईरानी के ये बोल बड़बोले हैं। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इशारों पर कठपुतली की तरह नाचने वालों में से हैं और यहाँ पर स्मृति ईरानी को अब करारी हार मिलती हुई नजर आएगी। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले अमेठी में प्रियंका गांधी वाड्रा उतर चुकी हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा अमेठी से इसलिए उतरती हुई नजर आ रही हैं क्योंकि राहुल गांधी की अभी संसद सदस्यता वापस नहीं हुई है। लेकिन इसी बीच यहाँ पर congress की तरफ से तो किसी ना किसी को उतरना होगा ही, जैसे कि कर्नाटक में देखा गया था। कर्नाटक में congress ने बहुत तरीके से यहाँ पर प्रचार किया और यहाँ पर कर्नाटक में राहुल गांधी के फेस के जरिए चुनाव लड़ा गया। चुनावी मैदान में उतरते हुए राहुल गांधी ने प्रचार प्रसार किया और सिद्धरमैया यहाँ पर मुख्यमंत्री के रूप में चुन लिए जाते हैं। तो साफ तौर पर है कि यहाँ पर राहुल गांधी के चेहरे पर तो congress को उतरना पड़ेगा, लेकिन किसी दावेदारी को भी पेश करना पड़ेगा। तो ऐसे में प्रियंका गांधी वाड्रा अमेठी से चुनाव लड़ सकती है, ऐसे congress की तरफ से ये खबरें सामने आ रही हैं। अगर प्रियंका गांधी वाड्रा अमेठी में उतरती है तो आप बखूबी जानेंगे कि वहां पर वोट बैंक हासिल करना प्रियंका गांधी वाड्रा के लिए काफी आसान हो सकता है, क्योंकि महिलाओं के मुद्दों को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा हमेशा से सचेत रही है। सिर्फ महिलाओं के मुद्दे ही नहीं बल्कि यहाँ पर तमाम और मुद्दों को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपनी आवाज उठाई है और ऐसे में स्मृति ईरानी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के इशारों पर काम करती देखी गई। अब इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है कि अगर प्रियंका गांधी वाड्रा मैदान में उतरती है, अमेठी से चुनाव लड़ती है, तो क्या यहाँ पर स्मृति ईरानी को हार मिल सकती है? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।